हेलो फ्रेंट्स, फाइनल सेलेक्शन वाई संदीप में आपका स्वागत है, आज हम लोग बात करेंगे, बीपेस्सी पीटी में जिस सेक्शन को लेकर बहुत ही आप लोगों में कौतुभल है, वह सेक्शन है करेंट अफेर्स, तो पीटी के लिए करेंट अफेर्स ज्या पर हैं, कितना पर हैं और कैसे पर हैं, हम लोग इस तीन मुद्दों पे चर्चा करेंगे, जिसा कि हम सभी लोग जानते हैं, कि करेंट अफेर्स से 30 से 35 प्रस्ट, एडजेक्ट का देना कि 30 प्रस्ट या 35 प्रस्ट या 40 प्रस्ट तो या मुनासिब नहीं होगा, क्योंकि 30, 32, 33, 35, 33, इस तरीके से क्या होता है, कि कोश्चिन्स की बाराबारता होती है, तो हम लोग एक ले लेते हैं, 30 से 35 के बीच में की प्रस्ट प्रस्ट ते रहते हैं, अब इस 30 से 35 जो क्रेंट अफेर्स का आपका प्रस्ट है, यहाँ बहुत ही परिसान करने वाला होता है, सभी लोगों को एतीक चिंता होती है BPS-3, P T में किसी सेक्सन को लिकर, तो वाज सेक्सन आपका करेंट अफेर्स ही होता है, कि करेंट अफेर्स को कैसे खिया जाए, अप लोगों को घेड़ सारा कमेंट आ रहा था, कि करेंट अफेर्स को लेकि एक अलग से वीडियो बना द देखा तो वह था कि ओभर आल बीपीएस्टी में किस प्रकार से हंड्रेड प्लस मार्स का जो आक्रा है वह लाया जाए और उसमें मैंने अपनी रणनेती बताई थी आप लोगों ने देखा या यह अपनी नहीं देखा है तो इसके प्रसन में जाके आप देख लिजिएगा तो बाद आज जो इस लेक्टर मोगी सिर्फ वह सिर्फ क्रेंट अफेर्स की होगी और इस क्रेंट अफेर्स के से से जो 30 से 35 प्रसन पूछे जाते हैं इस 30 से 35 प्रसनों में से आपका 25 से 30 प्रसन कैसे सही होगा इस पर हम लोग चर्चा करें कि क्या पर है कि 20 से 25 25 से 30 प्रसन जो है आपका सही हो जाए तो इसके लिए बहुत ही आसान सा तरीका है अब आसान सा कहने का आर्थ कताई यहां नहीं होता है कि आप करेंट अफेर्स पर ध्यान ना दे करेंट अपके पास कुल बिलाकर देखा जाए तो 57 अभी भी हैं और इस 57 दिन में भी आप जीरों से शुरू करके 30 तक पहुंश सकते हैं करेंट अपके जीरों से भी सुरू क करेंगे आप तो आप एक अच्छे मार्थ को हसिल कर लेंगे करेंट अफेर्स में और जी करेंट अफेर्स में आपका 25 से 30 सही हो जाता है तो रिजल्ट आपका आथानी से हो जाएगा कोई कार्ट नहीं सकता है 100% होगा इसकी तो गयंटी भी दी जा सकती है यह आपने इस त बुख है वह है आपका SPD का किसका है SPD की बुख है बारसीकांक करके आती है तो SPD का वारसीकांक आप ले लें मेरे भगल में यह पिक्चर आपको दिख रहा होगा SPD के बारसीकांक का का है तो आप यह बुक ले ले, पहला तो यह ले लेना है, दूसरा जो बुक है, वहाँ दूसरा बुक है आपका, प्रतियोगिता दर्पन, प्रतियोगिता दर्पन में दो तरह की बुक है, एक है आपका, की मंतली, परतेक मां हमें मैगजिन जो आती है, इदि याद परतेक मां खरिद रहे हैं, तो अच्छी बात है, और हम आसा करते हैं कि जितने भी लोग, इस तयारी में, कम से कम एक मैजिन जो मंतली आती है, आपके पास तो होगी ही, चाहे वहाँ पीडी हो, या क आपका काम हो जाएगा, ऐसा नहीं कि परत्योक्ता दरपन ही चाहिए, या कुछ छेत्रा ही होना चाहिए, या प्रिष्टिक आई होना चाहिए, ऐसी कोई बात देता नहीं है, कोई भी एक मंतली मैगजिन जो आप पढ़ते आ रहे होगी, वो काफी है, आप उसे ही रखें, और हाँ, यदि आप मंतली मैगजिन नहीं ले रहे हैं, या नहीं ले रहे थे, तो आप क्या करें, कि परत्योक्ता दरपन की भी बारसी कांग करके बुक आती है, यदि मार्केट में आ गई हो, तो आप क्या करें, इसका बारसी कांग ले ले, परत्योक्ता दरपन का बारसी पड़ें पॉछ मुद्दभा होते हैं आता है उसके बाद कुछ आंतर रास्ट्रियं मुद्दभा होते हैं कि कुछ खेल कुछ से संबंधित होता है तो आप कुछ पिलम जबत से होते हैं आप तो S.P.D. की के बात में SPD को आप तीन वागों में बाट देंगे पहला वाग जो होता है उसमें आपको इस तरीके से सब दिया हुआ रहेगा नीतियायों के बारे में सूचकांग के बारे में कुछ नहीं ने जो पॉंटल होते हैं उसके बारे में कुछ मुवाइल अभी तो कोवी नाइंटी को रोना वाइरस के बाद जो है जब से कोडैस बिर्टिव में आया तब से सभी देशें अनेख प्रकार के एक का मिकास हुआ अनेख प्रकार के योजनाओं को चला एगया तो बिश्व के संदर में हम लोगों को नहीं जाना है हम लोगों को देश और अपने राज्जी के सं कर दो से कर लें और उसके बाद एक और दोनों को कप्लीट कर लें तब तीसरा सेंट होता है कि इसके लास्ट में तो आप क्या करेंगे वो सेट के अत्रहका होता है मा बस तुनिष अब्जेक्टिव फ्रस्व होते हैं अब्जेक्टिव पॉश्टिंस को बना लें तीन स्टेप में स्टेप वन आपका क्या होगा जितने भी पहले वाले दिये हुएन कि कैविनेट मंत्री कौन है सुच कांक में कौन सा स्थान है नित्यायव के बारे में नोबेल पुरुषकार जो मिला उसके बारे में खेल जगत के बारे में फ्रेंच चॉक्वां विंबल्ड ठीक है अस्ट्रेलियन अमेरिका युएस से ऑपन जो भी होता है ठीक है यह सब जो में यह कने देखन icon विलता है आप मंजली परने होंगे तो आपको पता होगा नहीं तो इसका जो बारसी कांक का आता है आप देख लेगे नार्केट पे पता एक सुनुल करता जब यहां दोनों कर लेए कि इसके साथ क्या करें कि आप देखेंगे कि यूटूब पर अनेको चेनल ईकिसी एक चेनल का क्या नाम लेना है है आनेको चेनल जिस पर 4-5 घंसे का महाट एपि सोड रहता है करन्ट अपिर्स का महाट एप presenter 5 ते वो यहां से नहीं होता है पहले आप क्या करें बूक का धियन और यह जब आपका हो जाएगा तब आप इसका करें तो क्या को भंगे तूर यहां पर या पर यहां पर याद कर में और और पुछ नहीं है तो आपका क्या हो गया कि benefits बढ़ जाते हैं आपका जो है फाइदाल में ज्यादा हो जाता है आप पढ़ ले ठीक है पहले बुक का धियन कर ले तब ये चार-पाच घंडे का जो एपीचोड है उसको एक बार दोबाद देख ले अब चार घंडे का भी है तो जोर नहीं कि चा तो वह चिंटा आपका क्या हो जाएगा इस वीडियो को देखने के बाद दूर हो जाएगा यह को पता चल गया है कि आखिरकार करना क्या है और जब पता चल गया करना क्या है तो ज्यादा भागने से कोई फाइदा है नहीं क्योंकि समय कम है और जब समय कम हो तो इस कम समय म हो सकता है कि दा हिंदू की पड़ी हो ठीक है तो जो भी पड़ने की है वह पढ़ना चाहिए वह तब होता है जब आपके पास पढ़िए आप समय आपके पास में समय बहुत ही कम है तो इस कम समय में क्या करें यह सारे जो करें अब आता है प्रस नौर यहां पर स्ट्रेंट का हो जाता है आपनों के कमेंट में मैंने देखा कि आप पूछ रहे थे की चीक है क्रेंट अफेर्स तो पढ़ना चाहिए लेकिन कब से पर ना चाहिए तो क्रेंट अफेर्स आप पर ले जनवडी 2020 से लेकर बस आगे आप समझी करना है अपने एक्जाम तक पढ़ने जनवडी 2020 से शुरू करें और बस पढ़ते चले जाए जहां तक हो पाया पर लेए ठीक है सुर्वात लेकिन जनवडी 2020 से करना है इसे पीछे नहीं जाना है अब दो चार प्रसन पूछ दिये जाते हैं 2019 से भी तो वहां रेंडमली होत 2019 से पार्णा सुरू कर दिया जाए तो यह बेब कुफी हो जाएगा इसको बहादरी नहीं कहा जाता है देकि बहादरी और बेब कुफी में थोरा संतर होता है या सही तरीके से चले तो बहादरी हो गया और ज्यादा होस्यार बढ़ने की कोशिस किये कड़ें तो बेब अच्छा होगा उचित तो है कि आप खरिद ले यह आप नहीं भी खरदना चाहें तो भी कोई बहुत बड़ी समस्या नहीं है अब यह सारे बूक को क्या करें ओलाइन डानलोड कर लें फिरी में डानलोड हो जाती है ठीक है तो आप डानलोड करके पढ़ सकते हैं इन सब को पढ़ लें फिरी में पढ़ लेगे और इसे 30-40 रूपे की बूक पीडी की आती है और सो दोसों की पीडी की आती है और यह चारता सिंदे का जो बहुत ही अच्छा हो जाएगा और आपका रिज़ट सुनिस्सीत हो जाएगा तो मिलते हैं बहुत ही जाद दबता के लिए जय हिन जय वराद झाल झाल